हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बेसन की बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। तो फ्रेंड्स, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। यहाँ पर मैं आपको दो तरह के नाश्ता बनाना बताऊँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक कप बेसन। बेसन को हम बाउल के अंदर डाल देंगे और अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी। हल्दी से इसका कलर बढ़िया आएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हम हथेली पर क्रश करके डालेंगे। इससे इसका टेस्ट तो अच्छा आएगा ही, साथ ही अजवाइन पेट के लिए अच्छा होता है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा कप पानी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पानी को हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे जिससे कि एक बढ़िया सा घोल बनकर तैयार हो जाए। बेसन के घोल को हम ना तो ज़्यादा मोटा रखेंगे और ना ही ज़्यादा पतला। और अब इसमें हम डालेंगे आधा कटा हुआ नींबू का रस और सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और दोबारा से हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक बढ़िया सा घोल बनकर तैयार हो चुका है। इसके बाद हम गैस के ऊपर रखेंगे तवा और तवे के ऊपर डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल को हम स्पून की हेल्प से चारों तरफ अच्छी तरह से फैला लेंगे। और अब इसके ऊपर हम रखेंगे ब्रेड। मैंने यहाँ पर आटे वाला ब्रेड लिया है, आप कोई भी ब्रेड इस्तेमाल कर सकते हैं। और ब्रेड के ऊपर हम डालेंगे बेसन के घोल को। और इस समय हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे जिससे कि ब्रेड नीचे से जले नहीं। थोड़ा सा बेसन हम बीच में भी डाल देंगे। और अब इसके ऊपर हम डालेंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज और बिल्कुल बारीक कटा हुआ चुकंदर। आप इसके ऊपर कोई भी सब्जी लगा सकते हैं, लेकिन जो भी सब्जी आप लगाएं वो बिल्कुल बारीक कटा होना चाहिए। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग। ये बच्चों को बहुत पसंद आता है, अगर आपके पास है तो आप इसे ज़रूर डालें। अब इसे हम पलटे की हेल्प से पलट देंगे और दूसरी साइड भी हम अच्छी तरह से दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। और जब बेसन अच्छी तरह से पक जाए तो दोबारा से हम इसे पलट लेंगे। अब हम लेंगे कद्दूकस और इसके ऊपर चीज़ को ग्रेट कर लेंगे। अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो आप इसके ऊपर पनीर को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। आप बिना चीज़ के सिर्फ वेजिटेबल से भी इसे बना सकते हैं। चीज़ डालने के बाद हम इसे पलटेंगे नहीं क्योंकि हमने बेसन को पहले ही पका लिया है। अब हम बीच से एक कट लगा लेंगे और अब हम ब्रेड को फोल्ड कर देंगे।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एकदम क्रिस्पी ब्रेड का पिज्जा बनकर तैयार है। बच्चों को तो ये इतना पसंद आएगा कि बच्चे इसे मांग मांग कर खाएँगे और इसके आगे पिज्जा खाना तो भूल ही जाएँगे। तो फ्रेंड्स, चलिए हम फटाफट दूसरा रेसिपी भी बनाकर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक रोटी और रोटी को रख देंगे तवे के ऊपर और इसे रोटी के ऊपर चारों तरफ़ अच्छे से फैला देंगे। और इस समय हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे जिससे कि रोटी नीचे से जले नहीं। अब इसके ऊपर हम सेम उसी तरीके से डालेंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज, बिल्कुल बारीक कटा हुआ चुकंदर या फिर आप गाजर को भी डाल सकते हैं। आप कोई सा भी वेजिटेबल्स यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। और साइड में हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच तेल या फिर बटर। इसके ऊपर हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच पिज्जा सीजनिंग। और अब इसे हम पलट कर दूसरे साइड भी सेक लेंगे। जब बेसन अच्छे से पक जाए तो दोबारा से हम इसे पलट लेंगे। और अब इसके ऊपर हम डालेंगे चीज़ को कद्दूकस करके। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रोटी से हमने कितना बढ़िया पिज्जा बनाकर तैयार कर लिया है। बिना झंझट आसानी से आप इसे घर पर बना सकते हैं और ये हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है। बच्चे तो इस तरह की चीज़ों को देखकर खुश हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नए और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।